नमस्कार, आप सबका स्वागत है tvbharat24 के अंदर। मैं हूं मनोज सिंह राजपूत। आप देखना शुरू कर चुके हैं tvbharat24 का डेली शो the headlines. आज के हेडलाइंस में सबसे पहले बात होगी कोटा के बारे में। कोटा के बारे में आप सब लोग क्या जानते हैं? ज़्यादातर यही कि वहाँ पर नीट, जेई जैसे जो इलेक्ट्रॉनिक और जो मेडिकल के जो एग्जाम होते हैं, केट हो गया जो कि नॉर्मली अकाउंटेंट, चार्टेड अकाउंट के लिए होता है, सीए के लिए, उनकी परीक्षा के लिए स्टूडेंट्स वहाँ पर जाते हैं। हर साल कोटा के अंदर लगभग दो लाख से लेकर चार लाख के बीच में स्टूडेंट्स पढ़ने के लिए आते हैं। लेकिन कुछ लोगों का सिलेक्शन भी हो जाता है, कुछ रह भी जाते हैं। लेकिन इनमें से कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कि सुसाइड कर लेते हैं। कोटा में लगातार सुसाइड होने वाले मामले कुछ नए तो हैं नहीं। इसी साल की बात करूं तो अब तक अठारह मामले आ चुके हैं जहां पर बच्चों ने सुसाइड कर लिया है, जिनमें लड़के और लड़कियां दोनों शामिल थे। ज़्यादातर बच्चे जिन्होंने सुसाइड किया है या तो वो नीट की तैयारी कर रहे थे या फिर वो जेई की तैयारी कर रहे थे। लेकिन वहीं से निकलकर एक मामला और सामने आया है जहां पर अठारह साल के मंजोत सिंह ने सुसाइड कर लिया है, जो कि यूपी के रामपुर का रहने वाला था। अब पूरी खबर क्या है वो भी सुन लीजिए। कोटा में सिर्फ मई और जून में नौ छात्रों ने आत्महत्या की है। वहीं इस साल जनवरी से अब तक की संख्या देखें तो तकरीबन उन्नीस पहुंच चुकी है। सवाल ये उठता है कि इतनी दुखद घटनाओं का सिलसिला आखिरकार कब रुकेगा। अभी डेढ़ महीने पहले ही यूपी के जौनपुर से सत्रह साल के एक छात्र आदित्य सेठ, जो कि कोटा आया था, मेडिकल सीट में प्रवेश भी लिया था और तैयारी करना शुरू किया। उसने विद्यापीठ कोचिंग संस्थान में एडमिशन लिया और सत्ताईस जून को ही आदित्य ने आत्महत्या कर ली। इसके पीछे उसने एक सुसाइड नोट भी लिखा था जिसमें उसने दावा किया कि वो अपनी मर्जी से सुसाइड कर रहा है। अब गौरतलब बात यह है कि कोटा में मेडिकल इंजीनियरिंग सहित कई सारी परीक्षाओं की तैयारी तो होती है, जहां पर ज़्यादातर लड़के आते भी रहते हैं। इसके अलावा यहां पर जो कोचिंगों की फीस होती है वो दो तीन लाख रुपए से ज़्यादा होती है। वही कमरा या पीजी की बात करें तो उनकी फीस भी काफ़ी ज़्यादा होती है। नाम ना बताने की इच्छा रखने वाले माता पिता ने कहा है कि सभी पेरेंट्स, टीचर्स को इन बच्चों के मानसिक और जो भावनात्मक यानी इमोशनल स्वास्थ्य होता है उनके ऊपर सख्ती से ध्यान देने की ज़रूरत है। आमिर खान ने थ्री इडियट मूवी में सही कहा था कि गर्दन का प्रेशर नापी जा सकती है, उसकी मशीन भी है, लेकिन सिर का प्रेशर नापने वाली कोई भी मशीन नहीं है। अगर कोटा में इसी तरीके से सिलसिले अगर निकल कर सामने आते रहे तो एक टाइम वो आएगा जो माता पिता है वो अपने बच्चों को वहाँ पर नहीं भेजेंगे तैयारी करने के लिए। राजस्थान सरकार या फिर कोटा का जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनके लिए ये एक अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि लगातार ऐसे केसेस निकलकर सामने आ रहे हैं जहां पर बच्चे सुसाइड कर लेते हैं। वहीं आज की दूसरी खबर की बात करें तो वो निकलकर आ रही है मणिपुर से। मणिपुर का बवाल जब से शुरू हुआ है थमने का कहीं पे नाम ही नहीं ले रहा। इस बार यहाँ पर खबर निकलकर ये आई है कि आज के दिन यानी तकरीबन चार बजे सुबह जल्दी कुछ मैतई जो महिलाएं थी वो मार्च निकाल रही थी। उसी टाइम के अंदर उन्होंने बिष्णुपुर में उनके बीच में और जो आर्मी पर्सन थे वहां पर जो आसाम राइफल के जवान तैनात थे उनके बीच में क्लैशेस होने की खबर सामने आई है। बिष्णुपुर में हिंसा के दौरान आज तक की टीम का एक शख्स वहीं पे मौजूद था। यहाँ पर जो सुरक्षा बल थे और जो मैतई प्रदर्शनकारी थे उनके बीच में ही झड़प हुई थी। सुरक्षा बलों के साथ में ही वहां पर तैनात मणिपुर पुलिस ने भी भीड़ को तितर बितर करने में हवाई फायरिंग की थी। आंसू गैस के गोले भी छोड़े गए। इस झड़प में कई लोगों के घायल होने की भी बात सामने आई है। दरअसल विष्णुपुर में एक बफर जोन बनाया गया है। मैतई प्रदर्शनकारी जो महिलाएं थी उस बफर जोन को पार करने की कोशिश कर रही थी। इसी दौरान असम राइफल्स ने उन्हें रोकने की कोशिश की थी। इसके बाद लोगों ने पुलिस पर पथराव भी कर दिया।
आर्मी फोर्स ने पहले मिर्ची का स्प्रे किया और उन्हें रोकने की कोशिश की, लेकिन भीड़ शांत नहीं हुई। इसके बाद में सुरक्षा बलों ने हवाई फायरिंग की और भीड़ को इधर उधर कर दिया। मणिपुर में चल रहा जो बवाल है वो बहुत ही पुराना है, इतनी आसानी से वो समझ में नहीं आएगा। अगर आपको मणिपुर से रिलेटेड इसको इशू और भी गहराई से जानना है तो इससे रिलेटेड हमने एक प्लेलिस्ट बना रखी है, उसको आप जाकर tvbharat24 के चैनल के प्ले लिस्ट सेक्शन के अंदर जाकर देख सकते हैं। पांच वीडियो की एक पूरी सीरीज है जिसमें आपको ये समझ आ जाएगा कि मणिपुर के अंदर आखिरकार बवाल है क्या। हमने हिस्ट्री से लेकर प्रेजेंट की जो कंडीशन है उन सब के बारे में उसमें बात की है। वहीं आज की तीसरी बड़ी खबर की बात करें तो निकल कर आ रही है इंडियन गवर्नमेंट से। दरअसल सेंट्रल गवर्नमेंट है, जो वाणिज्य मंत्रालय है सेंट्रल गवर्नमेंट का, उसने अब से लैपटॉप, टैबलेट्स और जो कई सारे जो विदेशी सामान हम मंगवाते थे बाहर से, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स जो कि बहुत सी कंपनियां यूज में लिया करती थी अपने नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए, उसके ऊपर बैन लगा दिया है, जिसके अंदर जो डाटा सर्वर्स होते वो भी शामिल है। अब इसके पीछे के कई सारे बड़े रीजंस है, लेकिन आपको छोटे छोटे रीजन समझने की पहले ज़रूरत है। दरअसल गवर्नमेंट का ये टारगेट है कि वो कैसे भी करके जो मेक इन इंडिया के जो प्रोडक्ट बनते हैं इलेक्ट्रॉनिक के, उनको किसी तरीके से इंडिया के अंदर उनकी बिक्री को बढ़ाया जाए, क्योंकि बाहर के जो वेस्टर्न प्रोडक्ट्स आते हैं उनकी डिमांड लगातार इंडिया के अंदर बढ़ती जा रही है। अब आप में से ज़्यादातर लोग पूछेंगे कि कितनी बढ़ती जा रही है कि गवर्नमेंट को बैन ही लगाना पड़ा। दरअसल अगर दो हज़ार तेईस की मैं अप्रैल महीने की बात करूँ तो तकरीबन उन्नीस दशमलव छह बिलियन डॉलर, साढ़े नौ बिलियन डॉलर का हमने इंपोर्ट किया था। इस इसमें सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स थे जो कि इंडिया में इजीली अवेलेबल हो जाते हैं और थोड़ी अच्छी कंडीशंस के भी होते हैं, लेकिन थोड़े बहुत महंगे भी होते हैं। असल में कितने महंगे होते हैं इसका कोई आइडिया नहीं है, लेकिन लिटिल बिट इंडिया के जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो काफ़ी अच्छे होते हैं, क्योंकि हम भी अपने प्रोडक्ट्स को बाहर एक्सपोर्ट भी करते हैं। तो गवर्नमेंट ने सोचा क्यों ना बाहर के प्रोडक्ट्स के ऊपर हम बैन लगा दें और जो इंडिया के अंदर प्रोडक्ट बन रहे हैं उनको ज़्यादा यूज़ में लिया जाए। अब इसी का ध्यान में रखते हुए कई सारी कंपनीज क्या करेगी, जो विदेशी कंपनियां हैं जो लैपटॉप और टेबलेट्स बनाती है वो इंडिया में आने का सोचेगी, यहाँ पर फैक्ट्रीज लगाएगी। साथ में दूसरा बड़ा ऑप्शन ये है कि यहाँ के लोगों को इससे रोजगार मिलेगा, प्लस इंडिया से जो लाखों और जो कीमती डॉलर्स हैं वो इन छोटे मोटे आइटम्स के चक्कर में बाहर चले जाते हैं, उनको किसी तरीके से होल्ड किया जाए। अगर इंडिया हर साल इस तरीके से पैसे बचाने में कामयाब रहा तो तकरीबन डेढ़ सौ से दो सौ बिलियन डॉलर्स तो हम सिर्फ इन इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स की वजह से ही बचा लेंगे। वहीं मंत्रालय का ये भी कहना है कि मेक इन इंडिया का जो प्रोडक्ट है उसके अंदर जो स्कीम है उसके अंदर इंडियन गवर्नमेंट लगातार इन्वेस्ट करती जा रही है, लेकिन यहाँ पर व्यापारियों और लोगों को भी ये समझना होगा कि उनको भी गवर्नमेंट का साथ देना होगा। अगर ये स्कीम सक्षम होती है तो हो सकता है कि इंडिया में आने वाले टाइम में जो इंडियन प्रोडक्ट्स है इलेक्ट्रॉनिक्स उनकी डिमांड बढ़ जाए और ओवरऑल इंडिया की इकोनॉमी और उनके लोगों के लिए ही अच्छा हो। और कई सारे एक्सपर्ट की इसमें ये राय सामने आई है कि गवर्नमेंट ने जो ये डिसीजन लिया है वो काफ़ी अच्छा डिसीजन है, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो इंडियन गुड्स की डिमांड बढ़ेगी, यहाँ के लोगों को रोजगार मिलेगा और ओवरऑल काफ़ी अच्छा काम है और इनका डिसीजन काफ़ी अच्छा है, गवर्नमेंट का इसका कोई भी विरोध नहीं कर रहा है। इस मामले में और कुछ अपडेट आएंगे तो आपको tvbharat24 पर देखने को मिल जाएंगे। साथ में हमारे स्क्रीन के पास में जो प्रोडक्ट्स चल रहे थे इतनी देर तक वो सारे वही प्रोडक्ट्स हैं जिनके ऊपर गवर्नमेंट ने बैन लगाया है। ये इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स ज़्यादातर इंटरनेट और डेली यूजेस में काम में लिए जाते थे।
वहीं आज की बड़ी खबर की बात करें तो वह निकल कर आ रही है ज्ञानवापी इलाके से, जहां से ये पूरा मुद्दा शुरू हुआ था। gyanvapi masjid आप लोगों को पता होगा, जो मुख्यमंत्री थे यूपी के, उनकी तरफ से भी एक बयान निकल कर सामने आया था जहां पर उन्होंने ज्ञानवापी को मस्जिद बोलने से मना कर दिया था। फिर बवाल भी होता है इसके ऊपर काफी ज्यादा, जिसका कोई मतलब निकलता नहीं है असल में। अब इस मामले के अंदर एक नया अपडेट आया है। अब अपडेट क्या है जरा वो भी जान लीजिए। वाराणसी की gyanvapi masjid पर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने गुरुवार को एक बड़ा फैसला सुनाया। कोर्ट ने अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी की याचिका को खारिज करते हुए gyanvapi masjid की ए एस I सर्वे को हरी झंडी दे दी है। दरअसल इक्कीस जुलाई को ज्ञानवापी जिला दरअसल इक्कीस जुलाई को वाराणसी जिला जज ने ज्ञानवापी के ए एस I सर्वे पर आदेश दिया था। Muslim पक्ष ने इससे पहले कोर्ट में फिर हाईकोर्ट में ए एस I के सर्वे को फैसले को चुनौती दी थी। अब हाईकोर्ट ने इस याचिका को खारिज कर दिया है। दरअसल पिछले दिनों जिला जज के ए के विश्वेश ने शुक्रवार को मस्जिद परिसर का जो वैज्ञानिक सर्वे का आदेश दिया था, ए एस I को चार अगस्त तक सर्वे की रिपोर्ट वाराणसी जिला की अदालत में सौंपनी थी। इसी आदेश के बाद में ए एस I की टीम सोमवार को ज्ञानवापी का सर्वे करने पहुंचती भी है, लेकिन Muslim पक्ष ने इस सर्वे पर रोक की मांग को लेकर सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया। कोर्ट ने सर्वे पर दो दिन के लिए रोक लगाते हुए मस्जिद कमेटी को हाईकोर्ट जाने का आदेश दिया। इसके बाद Muslim पक्ष ने हाईकोर्ट का रुख किया और सुनवाई के बाद हाईकोर्ट ने Muslim पक्ष की याचिका को खारिज कर दिया। अब हाईकोर्ट के इस आदेश के बाद में ए एस I Gyanvapi का जो सर्वे है वो फिर से होगा। माना जा रहा है कि हाईकोर्ट के इस फैसले के खिलाफ Muslim पक्ष है वो अब सुप्रीम कोर्ट भी जा सकता है। इससे पहले जिला कोर्ट के फैसले के खिलाफ भी Muslim पक्ष है वो सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका था। हालांकि तब सुप्रीम कोर्ट ने हाईकोर्ट जाने को ही कहा था। इसमें एक ये बहुत बड़ा ट्विस्ट है, इसे आपको समझना होगा। वहीं यूपी के डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य ने कहा था कि मैं आदेश का स्वागत करता हूं। मुझे विश्वास है कि ए एस I के सर्वे में सच्चाई सामने आएगी। इस विवाद का भी कोई ना कोई निरंतर उपाय निकलना चाहिए। A I M P L B के सदस्य और इमाम ईदगाह मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली ने ज्ञानवापी के सर्वे के आदेश पर कहा है कि अगर Muslim पक्ष इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाएगा, उन्होंने कहा है भी साथ में कि ए I am P भी इस मामले के ऊपर नजर रखे हुए है। कोर्ट ने मस्जिद का नुकसान पहुंचाने से मना किया है, इसका भी ध्यान रखा जाएगा और हम जल्द ही सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार कर रहे हैं। इस पूरे मामले के अंदर अभी तक इतना ही अपडेट है। आज के शो में बस इतना ही। मैं मिलता हूँ फिर आपसे एक और वीडियो के साथ में। तब तक देखते रहिए tvbharat twenty four. जय हिंद, जय भारत।